Hello everyone, I am Vaishali Nahar welcomes you at my YouTube channel School at Home. मेरे चैनल पे अभी तक आपने जितने भी वीडियो देखे हैं वो आपने देखे हैं एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो हैं सारे। आज मैं आपके साथ एक और वीडियो शेयर करने जा रही हूँ मेरा। इसमें आपको मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रही हूँ। जैसे कि अभी लॉकडाउन के कारण आपके स्कूल मार्च मंथ से ही बंद हो गए थे, उसके बाद आपके अप्रैल में जो है ऑनलाइन स्टडीज़ स्टार्ट हुई। पर मैं अपना के साथ कुछ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ कि आप जो इस ऑनलाइन स्टडीज़ को प्लीज़ सीरियसली लें, और मेरा रिक्वेस्ट है पेरेंट्स से भी कि वो भी अपने बच्चों की हेल्प करें। अब जैसे कि जून मंथ स्टार्ट हो गया है तो आपके स्कूल फिर से स्टार्ट होंगे, हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली कि आपकी ऑनलाइन क्लासेस लगें। और मैं ये चाहती हूँ कि इस बार आपकी जब भी ऑनलाइन क्लासेस लगें तो आप उनको सीरियसली लें और पेरेंट्स भी अपने बच्चों की मदद करें अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम आ रही, क्योंकि स्कूल और टीचर्स या आपके ट्यूशन टीचर, आपका स्कूल आपको सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहा है, वो जितना हो सक रहा है अपनी तरफ से बहुत अच्छे एफर्ट्स कर रहे हैं कि आपको क्या आपकी स्टडीज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। बट अब स्टूडेंट्स को और पेरेंट्स को ये समझना होगा कि ये उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनकी स्टडीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। तो अगर आपको कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने में या आपको कोई ऑनलाइन कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप आपके टीचर से या आप आपके घरे घर पे आपके बड़ों से, आपके भाई बहनों से हेल्प लेके उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके प्रॉपर अपना ऑनलाइन स्टडीज़ को कंटिन्यू रख सकते हैं। आप अपना एक डेली शेड्यूल प्लान करें जिसमें कि आप डिसाइड करें कि आपको इतने घंटे अगर आपका स्कूल ऑनलाइन क्लासेस ले रहा है तो आपको किस तरीके से अपने टाइम को मैनेज करना है, आपको अपने खेलने का टाइम, आपको अपनी सेल्फ स्टडी का टाइम, ये ऑलरेडी आपका दिन का टाइम पूरा स्केड्यूल करना पड़ेगा, तभी आप क्या कर सकते हैं इस ऑनलाइन स्टडीज़ का बेनिफिट ले सकते हैं। इसीलिए मेरा जो चैनल है YouTube channel school at home आप लोगों के लिए लाया है क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के मैथ साइंस के सारे वीडियोस। एक प्रॉब्लम और आ रही है बच्चों के साथ कि अगर उनसे कहा जाता है बेटा आपको पढ़ना है तो बच्चे कहते हैं पेरेंट्स से कि हमारे पास तो अभी नया सिलेबस नहीं है, हमारे पास नया कोर्स नहीं आया है। तो यहाँ School At Home पे आप जितने भी मेरे वीडियोस देखेंगे आपको मैथ साइंस के उन सारे वीडियोस में एनसीईआरटी बुक अवेलेबल होगी। आप जो भी है उसमें सारी बुक की एक्सरसाइज सॉल्व हैं। आपके जो साइंस के चैप्टर है वो ऑलरेडी मैं एनसीईआरटी बुक से ही कवर कर रही हूँ। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो please comment me in comment box. Okay and goodbye.